हेलो फ्रेंड्स, monafitnesst में आपका स्वागत है। आज जो हम pranayama करेंगे वो सूर्यभेदी प्राणायाम आसन करेंगे। मीन्स इसको आप Warming Breath आसन भी कह सकते हैं। तो इस आसन को जो करने की प्रक्रिया है वो आप आराम से बैठ जाएं, जैसे योगा मैट पे या फिर चटाई बिछा के कहीं पे भी आराम से बैठ जाएं। तो इस आसन को करने की जो प्रक्रिया है इसमें आपने मेरुदंड को सीधा रखना है, कमर को सीधा रखना है, दाहिने स्वर से धीरे धीरे श्वास को भरना है और वाहिने स्वर से बंद आपने रखना है। अब बाएं स्वर से धीरे धीरे जो अपना सांस जो आपने लिया है उसको बाहर निकालना है और दाहिने स्वर को बंद रखना है। तो सूर्यभेदी जो pranayama है उसका जो अर्थ है, चंद्रभेदी pranayama में आपने जो ईड़ा नाड़ी को भेदा था, अर्थात चंद्र वाले स्वर से आपने जो सांस भरी थी, इस अभ्यास में आप सूर्य स्वर अर्थात पिंगला दाहिने स्वर से श्वास भरेंगे और बाएं अर्थात चंद्र ईड़ा स्वर से सांस को छोड़ेंगे। तो वैसे ही आपने इस प्रक्रिया को दोहराना है। तो इसमें जो आपने सावधानियां बरतनी हैं वो जब आप सांस जो लेंगे दाहिने और बाएं बाएं जो स्वर को खोलने व बंद करने की जो प्रक्रिया होती है चंद्रभेदी प्राणायाम में रहती है। तो इसमें आपने निम्नलिखित जो बातें हैं, जो बातें हैं आपको ध्यान में रखनी है, जिसमें कि अगर आप दमा से पीड़ित व्यक्ति को ये जो आसन है अधिक लंबा या कुंभक किसी भी pranayama में नहीं करना है। उच्च या हाई बीपी वाले जो ये हृदय रोगी जो पेशेंट हैं उनको ये करने से रोकना है, मीन्स मना करना है। या जिनको बुखार है या फिर ज्वरग्रस्त व्यक्ति को ये जो pranayama है अभ्यास जो है नहीं करना चाहिए। और जिनको पित्त विकार या अम्लपित्त मीन्स एसिडिटी आदि से जो लोग जो ग्रसित होते हैं उनके लिए भी ये pranayama नहीं करना चाहिए। तो इसमें जो सबसे ज़्यादा जो लाभ मिलता है वो मीन्स परानुकंपी जो तंत्रिकाएं होती हैं, मीन्स जो नर्वस सिस्टम रहता है उसमें अधिक अत्यधिक जो रहता है वो क्रियाशील कर देता है। और अगर जिनको मीन्स पाचन तंत्र को डाइजेस्टिव सिस्टम को ये स्ट्रोंग बनाता है और प्रतिरोधक जो क्षमता होती है उसमें वृद्धि करता है। आंतों को कीड़ों के नष्ट करने में भी ये हेल्प करता है। और इसमें तनाव जिनको ज़्यादा रहता है, स्ट्रेस रहता है या मानसिक कष्ट होता है, ऊर्जा की कमी का अनुभव करना आदि कष्टों में ये काफ़ी हेल्प करता है। और शरीर में अगर आपको कफ वगैरह को है तो उसको ठीक करने में भी ये हेल्प करता है। या फिर जिन लोगों के जो हाथ पैर ठंडे रहते हैं, उन्हें शरीर में गर्माहट ये जो सूर्यभेदी प्राणायाम है वो देता है। और इसमें सर्दी, दमा, जुकाम, पेट या फिर गैस की अगर कोई समस्या है या बीपी हाई ब्लड प्रेशर है, उसको ठीक करने में भी ये हेल्प करता है। तो मैंने स्क्रीन में करके बताया है और डिस्क्रिप्शन जो है मैं बता रही हूँ। और आ, तो आपने इसको कैसे करना है, गहरा लंबा सांस लें एक नाक से। आपने जब सांस लेना है तो दाहिना स्वर जो है धीरे धीरे आपने सांस लेना है और आपका जो बायां स्वर है उसको बंद रखना है। और बाएं स्वर से मीन्स जो आपका नासंद्र है उसे धीरे धीरे आपने सांस को बाहर निकालना है। तो वैसे ही आपने इस प्रक्रिया को तीन स्टेप में आपने डिवाइड करना है। तो वैसे ही आपने वन टू टेन टाइम आप इसको करें वन राउंड को, फिर आप दो राउंड आप इसमें और इंक्लूड कर सकते हैं। तो शुरुआत में अगर आपको कोई परेशानी हो रही हो तो आप शुरुआत में इसको आ, तीन से पाँच मिनट कर सकते हैं और फिर जब आपको अच्छे से अभ्यास हो जाए तो आप इसमें इंक्रीज़ आप इसको कर सकते हैं। तो जितना भी मेरा वीडियो का डिस्क्रिप्शन रहेगा जो कि मैं बता रही हूँ, तो आप मेरी वेबसाइट में जाके वहाँ से रीड कर सकते हैं। तो उसमें मैंने पूरा बताया हुआ है। monafitnesst वेबसाइट में जाएं, monafitnesst डॉट कॉम मेरा Website Link मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। बाकी के जो मेरे वीडियो के लिंक हैं वो भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, तो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। हाथों को अच्छे से रब करें। अभी हम ओम उच्चारण करेंगे, तो दोनों हाथों को जोड़ लें और फिर ओम का उच्चारण करें। गहरा लंबा सांस लेते हुए ओम।
ओम का जो उच्चारण है वो शरीर को काफ़ी रिलैक्स देता है और हमारे ध्यान को केंद्रित करने में भी काफ़ी हेल्प करता है और हमारा जो इनर स्ट्रेंथ है उसको स्ट्रॉन्ग करने में भी काफ़ी हेल्प करता है। हाथों को रब करें और अपने आईज़ पे रखें। आप इसको तीन बार आप रख सकते हैं रब करते हुए। इससे क्या है कि काफ़ी अच्छा फील होगा, रिलैक्स होगा। तो वैसे ही करना है। आई होप गाइस आज का आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए। Stay fit, stay healthy, bye bye, take care.